दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं उर्मिलेश। जंतर मंतर पर बैठी महिला जो पहलवान हैं, उनके समर्थन में इतना जबरदस्त मोबिलाइजेशन होगा, इतने सारे लोग आएँगे और अलग-अलग सेक्शंस के लोग आएँगे, ये पहले लोगों को अंदाज नहीं था। कई बार लोग ये कह रहे थे कि देश की बड़ी-बड़ी पहलवान जिनके मेडल पाने पर पूरे देश में तालियाँ पीटी जाती हैं, मोमबत्ती जलाई जाती है, मिठाई खाते हैं लोग, एक दूसरे को बधाई देते हैं कि भारत ने ये देखो मेडल जीत लिया। जब वो सड़क पर आकर बैठ गई हैं जुल्म सितम के खिलाफ, तो बड़े-बड़े खिलाड़ी बाहर क्यों नहीं निकल रहे हैं, वे समर्थन में आवाज क्यों नहीं लगा रहे हैं, कलाकार नेता आखिर क्यों नहीं आ रहे हैं? ये शुरू के दिन की बात मैं बता रहा हूँ। लेकिन दोस्तों, जैसे ही दो दिन बीता, तीसरे दिन से जंतर मंतर पर तांता सा लग गया है और सरकार की स्थिति बहुत खराब होती जा रही है। दो दो FIR बृजभूषण सिंह पर दर्ज हो गए। पहले बृजभूषण सिंह के बारे में सरकार सुनने को राजी नहीं थी, उनके खिलाफ किसी भी तरह के कदम उठाने को पुलिस तैयार नहीं थी। सिर्फ आपको याद होगा जब शुरू में जनवरी 2023 में जब पहली बार महिला पहलवानों ने जंतर मंतर पर आकर धरना दिया, उनके कई ऐसे दोस्त, समर्थक, सहकर्मी जो उन्हीं की तरह अलग-अलग खेल में हैं, अलग-अलग गेम्स में हैं, वो भी आकर साथ में बैठे। तब तक अगर देखा जाए तो सरकार के कान पे जू नहीं रेंगा था। बहुत बाद में एक कमेटी बनाने की बात हुई कि खेल मंत्रालय की तरफ से कमेटी रहेगी, पाँच लोगों की कमेटी बनी। पाँच लोगों की कमेटी ने क्या फैसला दिया कोई नहीं जानता, अभी तक उसकी रिपोर्ट पब्लिक नहीं की गई, लेकिन सुनने में आया है कि उस, उसमें भी क्लीन चिट दी गई है बृजभूषण सिंह को। तो हम आज के इस एपिसोड में यही चर्चा करेंगे कि क्या वाकई चीजें मोदी शाह की सरकार के हाथ से फिसल रही हैं, मोदी जी और शाह साहब दोनों जो सियासत के इतने ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं, बल्कि यूँ कहा जाए कि वो राजनीति के यानी पावर politics के बड़े पहलवान हैं, क्या उनके हाथ से चीज़ें वाकई अब फिसलती नज़र आ रही हैं? क्या वो मैनेज नहीं कर पा रहे हैं? उनके सलाहकार क्या उनको सही सलाह नहीं दे पा रहे हैं? जब एक बार महिला पहलवानों ने आकर धरना प्रदर्शन किया, तभी सरकार को चेत जाना चाहिए था, लेकिन सरकार ने बहुत लाइटली लिया। और आश्चर्यजनक है कि सेक्सुअल यानी यौन उत्पीड़न का मामला आया था। महिलाओं ने, महिला खिलाड़ियों ने, महिला पहलवानों ने बृजभूषण सिंह जो भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं, कई बार से सांसद हैं, कई कई पार्टियों में घूम चुके हैं, उत्तर प्रदेश के गोंडा से लेकर कई जिलों में उनका दबदबा है और वो भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष भी हैं। तो बृजभूषण सिंह पर आरोप लगाते हुए जब महिलाओं ने, महिला खिलाड़ियों ने, महिला पहलवानों ने जंतर मंतर पर अपना धरना दिया था शुरू में, तो सरकार ने महिलाओं को ही कोसना शुरू किया। सरकार के मंत्री कहते थे कि आप यहां से चले जाइए, आप यहां, आपकी कोई जरूरत नहीं है, आपकी बातों पर हम देखेंगे, ध्यान देंगे, लेकिन FIR नहीं किया गया। जबकि इस देश में एक आम आदमी के खिलाफ अगर किसी भी व्यक्ति, यहां तक कि अफसरों पर भी हमने देखा है कि जब कभी यौन उत्पीड़न का आरोप कोई महिला लगाती है, फौरन FIR ही नहीं होता है, गिरफ्तारी हो जाती है। लेकिन क्या मजाल कि बृजभूषण सिंह को एक पुलिस वाला जाकर उनसे पूछताछ तक भी करे। पुलिस ने साफ इनकार कर दिया था, लेकिन अब चीजें बदल गईं। इस बार अप्रैल में, 2023 के अप्रैल में, जब महिला पहलवान जंतर जंतर मंतर पर आकर बैठ गईं, धरना देना शुरू किया, तो शुरू में दो दिन लगा कि शायद सरकार पहले की तरह इसको भी मैनेज कर लेगी या कुछ भी नहीं करेगी, लेकिन हिम्मत दिखाया महिला पहलवानों ने और अपने संघर्ष को उन्होंने जिस नैतिक आधार पर स्थापित किया, बहुत सारे लोगों ने उनका साथ देना शुरू किया। आखिर महिलाओं के उत्पीड़न का मामला था, आखिर ये उन लोगों के यौन उत्पीड़न का आरोप था उन लोगों द्वारा जो इस देश का एक तरह से पूरी दुनिया में नाम रोशन करते हैं।
पुलिस को दोस्तों ये मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में जाने के बाद पुलिस को दो दो FIR करना पड़ा है। एक FIR जो है वो यौन उत्पीड़न के जनरल एक मामला है जिसमें अनेक महिला पहलवानों की बात है, उस पर है। और दूसरा जो है वह एक नाबालिग महिला पहलवान के बारे में उससे जुड़ा हुआ है और उसके यौन उत्पीड़न का है, तो इसलिए उसमें एक खास एक्ट लगा है, पॉक्सो एक्ट, और उसके तहत ये मामला दर्ज किया गया है। तो अब बृजभूषण सिंह पर दो दो मामले हैं। और यही नहीं, बृजभूषण सिंह को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में जब देश के जो इस समय सॉलिसिटर जनरल हैं तुषार मेहता साहब, जब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के एक कड़े रुख के बाद जब ये कहा कि दिल्ली पुलिस FIR करेगी, जैसे ही ये सूचना पब्लिक हुई, बृजभूषण सिंह ने महाबली बाहुबली जिनके बारे में तरह तरह के विशेषण दिए जाते हैं, उन उन महाशय ने आकर अखबार वालों से, पत्रकारों से बातचीत में स्वीकार किया कि वो त्यागपत्र देने को तैयार हैं, वो भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे देंगे, बशर्ते कि ये महिला पहलवान यहां से उठकर चली जाएं। लेकिन महिला पहलवान क्या कह रही हैं? महिला पहलवान कह रही हैं कि हम तब तक यहां से नहीं उठेंगे जब तक हमारा जो पूरा का पूरा जो हमारी मांगे हैं वो सरकार पूरी नहीं करती। और उनकी मांगे क्या हैं कि बृजभूषण सिंह को भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष पद से हटाया जाए, उनकी गिरफ्तारी की जाए। अभी सिर्फ दो FIR हुए हैं, लेकिन FIR में क्या-क्या है ये किसी को नहीं मालूम। और FIR के तहत पुलिस ने जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तब तक बृजभूषण सिंह के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की है। और अभी पता चला है कि बृजभूषण सिंह दिल्ली छोड़ करके इस वक्त अपने उत्तर प्रदेश स्थित गोंडा जिले के अपने बड़े बंगले में हैं, जहां उनके समर्थक उन, उन्हें फूल माला पहना रहे हैं, उन्हें उनका उनका एक तरह से खैर मकदम कर रहे हैं। तो दोस्तों, इसके पहले कि हम अपनी बात को और आगे बढ़ाएं, पहले जानिए कि कौन है बृजभूषण सिंह। दोस्तों, कौन है बृजभूषण सिंह और क्या कह रहे हैं आज वो? जैसा हमने पहले बताया कि वो भाजपा के सांसद हैं, उत्तर प्रदेश के कैसरगंज क्षेत्र से हैं, छह बार के सांसद हैं, छाछठ साल के हो गए हैं। वो गोंडा जिले से आते हैं जो देश के पिछड़े जिलों में एक है, उत्तर प्रदेश के भी बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट में आता है। केतकी देवी सिंह उनकी पत्नी है, वो भी politics में रह चुकी हैं और इलाके में आई मीन बृजभूषण सिंह की राजनीति को एक तरह से वो संयोजित भी करती हैं। मीडिया में जो खबरें आती रही हैं उनके हिसाब से बृजभूषण सिंह उस इलाके में बल्कि कई जिलों में उनके 50 से अधिक स्कूल कॉलेज हैं, ऐसा बताया जाता है। हो सकता है कि सारे उनके नाम पर ना हो, लेकिन लोग कहते हैं कि उनका प्रबंधन है। अनेक लग्जरी गाड़ियाँ हैं, एक बेटा प्रतीक भूषण है जो वो गोंडा सदर से भारतीय जनता पार्टी का विधायक भी है, यानी एक ही परिवार में भारतीय जनता पार्टी के कई नुमाइंदे हैं। और दोस्तों, गोंडा, पाटन, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच जैसे पाँच जिलों में बताते हैं कि इनका दबदबा है। वहाँ इन पाँच जिलों की राजनीति में बृजभूषण सिंह भारतीय जनता पार्टी के किसी और नेता से ज्यादा अपने को भारी दिखा, दिखाते हैं और उनको माना भी जाता है। महिला पहलवानों का यह भी कहना है कि अनेक बार खिलाड़ियों का जो कैंप होता है महिला खिलाड़ियों का, वो बृजभूषण सिंह के लखनऊ या गोंडा के नवाबगंज स्थित घर या उनके किसी निजी संस्थान में होता है। इस दौरान भी महिलाओं के साथ यानी महिला पहलवानों के साथ यौन उत्पीड़न होता रहा है। ये आरोप उन महिलाओं ने लगाया है जो जंतर मंतर पर इस वक्त धरना दे रही हैं और जिनके साथ सहानुभूति जो दर्ज करने वाले लोग हैं उनका तांता लगा हुआ है। दोस्तों, बृजभूषण सिंह इसके उलट क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि वो खिलाड़ियों की मदद करते हैं और बहुत स्नेह रखते हैं। एक बार दोस्तों इतना स्नेह वो रखते हैं कि एक बार तो उन्हें मंच पर ही एक पहलवान को सबके सामने थप्पड़ मारते देखा गया और वो फोटो जो है काफी वायरल हो गई। इसके अलावा दोस्तों मैं ये बताना चाहूँगा कि बृजभूषण सिंह जैसे लोग जिस तरह का बयान वो दे रहे हैं, वो कहते हैं कि जब तक मेरे, मेरे पास क्षमता है, जब तक मेरे पास जान है, जब तक मेरे पास ताकत है, मैं लड़ता रहूँगा, किसी की परवाह नहीं करूँगा, वगैरह वगैरह। मैं बिल्कुल सही हूँ, मेरे, मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, इस तरह की बातें वो करते हैं। तो इस तरह का जो एक हम साहस इसको कहें, दुस्साहस कहें, जो भी कहिए, लेकिन इस तरह के जो लोग हैं, देखिए इस देश के उत्तर प्रदेश और बिहार जैसे राज्यों में ऐसे अनेक क्षेत्र हैं जहां खासकर इस तरह के व्यक्तित्व, इस तरह की शख्सियतें काफ़ी तेजी से उभरती हैं और ये राजनीति में एक, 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 एक लंबे समय तक इनका दबदबा भी रहता है। कई बार इन पर कार्रवाई भी होती है, कई बार नहीं भी होती है। इन पर राजनीति के अपराधीकरण का आरोप लगता है, लेकिन ये बहुत आसानी से उससे मुक्त भी हो जाते हैं। कई बार इनके खिलाफ जो मुकदमे होते हैं, चाहे वो हत्या का हो, अटेम्प्ट टू मर्डर का हो, ये सारे के सारे खत्म हो जाते हैं।
गवाही नहीं मिलती और न्याय जो है वो एक तरह से लाचार हो जाता है। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि बृजभूषण सिंह के बारे में क्या और पहलू हैं उनके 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 व्यक्तित्व के या उनके आ, उनके बाहुबली चरित्र के, लेकिन ये बात सही है जो जंतर मंतर पर बहुत सारे पोस्टर लगाए गए हैं कि उन पर बहुत सारे केसेज रहे हैं, लेकिन अनेक केसेज में उनको राहत मिली विभिन्न कारणों से और कुछ केसेज पेंडिंग भी है, लेकिन वो कन्विक्ट कभी नहीं हुए। ये दावा जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, लेकिन हम ये जरूर कहेंगे कि इस तरह के बाहुबली ऐसे लोग ज्यादातर उन्हीं इलाकों में इमर्ज करते हैं, उभरते हैं जो इलाके देश के पिछड़े इलाके हैं, जहां अपर कास्ट के जो फ्यूडल्स हैं, बड़े जमींदार किस्म के लोग हैं, बड़े परिवारों के लोग हैं, बड़े धन्ना सेठ हैं, उनका दबदबा होता है और शेष आबादी में गरीबी होती है और बहुत ज़्यादा लाचारी होती है। कहना नहीं होगा कि ये जितने मैंने जिले गिनाए आसपास के, चाहे वो श्रावस्ती हो, गोंडा हो, चाहे पाटन हो, ये सभी इलाके इसी तरह के इलाके हैं और जहां पर इनका इमरजेंस हुआ है, जहां से ये उभरे हैं। तो दोस्तों, आज की स्थिति ये है कि जंतर मंतर पर इनके खिलाफ जो धरना है वहां पर प्रियंका गांधी जा चुकी हैं, वृंदा करात जा चुकी हैं और आम आदमी पार्टी के बड़े-बड़े नेता जा चुके हैं, अनेक नेता गए हैं। और यही नहीं, देश के बड़े बड़े खिलाड़ी, उन्होंने अपना नैतिक समर्थन दिया है। कुछ ही दिन पहले, कुछ ही दिन, दो दिन पहले की बात है, पीटी उषा जी ने, जो भारतीय ओलंपिक संघ की अध्यक्ष है, वो भी एक नॉमिनेटेड राज्यसभा सांसद हैं, एक समय हमारे देश की बहुत बड़ी सितारा रही हैं और हाल तक उनका नाम हर जगह बहुत सम्मान के साथ लिया जा सक, लिया जाता था और लिया जाता रहेगा। लेकिन उनके सम्मान में, उनके सितारा शख्सियत में एक बहुत गहरा धब्बा लगा है, बहुत गहरा धक्का उनको लगा है उनकी छवि को, जब उन्होंने महिलाओं के विरुद्ध टिप्पणी कर दी, जो महिला पहलवान हैं, कि ये अनुशासनहीनता दिखा रही हैं, इनको यहां से उठ जाना चाहिए, ये हमारे पास आए, वगैरह वगैरह। इसका काफी इस पर आक्रोश लोगों ने व्यक्त किया और ये देखा कि ये सरकार का साथ दे रही हैं। और खासकर ऐसे समय जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार और उसके मंत्री खुलकर सार्वजनिक बयान तक नहीं दे पा रहे हैं इस मामले में, तब पीटी उषा जी को, जो एक बहुत बड़ी खिलाड़ी रही हैं, बहुत बड़ी धाविका रही हैं, भारत की स्टार रही हैं, विजेता रही हैं, उनको लोगों को, लोगों ने महसूस किया कि उनको या तो फुसला कर या उनको दबाव में डालकर या चाहे जिन कारणों से हो उनको सामने लाया गया। उन्होंने जो बयान दिया उसका मीडिया में, सोशल मीडिया में काफ़ी ज़्यादा रिएक्शन हुआ, उनकी आलोचना की जाने लगी। तब वो खामोश हो गई लगभग, अब वो कुछ नहीं उन्होंने अभी तक कहा है। लेकिन इस बीच में कपिल देव, हरभजन सिंह, सहवाग, नीरज चोपड़ा, अभिनव बिंद्रा, सानिया मिर्जा, देश की तमाम इस तरह की बड़ी हस्तियाँ जो खेल जगत की हैं, वो इन महिला खिलाड़ियों को, इन महिला पहलवानों को वो अपना नैतिक समर्थन दे रही हैं। बल्कि यूँ कहा जाए, मैंने जो नाम लिए हैं वो तो कुछ हैं, तांता इस समय लगा हुआ है इन नामों का जो समर्थन कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी की सरकार पहलवानों के इस मामले में इस बुरी तरह फंस गई है, और वो भी कर्नाटक, वो भी कर्नाटक के चुनाव के दरमियान। इसका मैसेज कर्नाटक तक ही नहीं, कश्मीर से कन्याकुमारी तक पहुँच रहा है कि इस देश में एक तरफ भारत, भारत के प्रधानमंत्री आ, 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 ये कहते हैं कि लड़कियों को बचाओ, लड़कियों को पढ़ाओ, वो कहते हैं कि उनको बचाओ, उनको पढ़ाओ, और दूसरी तरफ हमारी लड़कियाँ, भारतीय जनता पार्टी के एक सांसद, भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष उन पर इतना गंभीर आरोप लगा रही हैं और फिर भी उनके आरोपों के तहत FIR करने से भी दिल्ली पुलिस इनकार करती रही है। और माफ कीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट में अगर ये मामला न गया होता तो शायद दिल्ली सरकार अभी तक भी FIR नहीं करती, क्योंकि जनवरी, जनवरी में भी उसने नहीं किया था, फरवरी बीत गई, मार्च बीत गया, अप्रैल आ गया। तो इस मामले में भारतीय जनता पार्टी की सरकार की इतनी भद्द पिटी है। और कल, यानी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, मोदी जी सुना है कि अपने मन की बात का सौवां एडिशन लेकर आ रहे हैं। पूरे देश में भव्यता के साथ एक तरह से ऐसा लगता है कि ये राष्ट्रीय उत्सव में तब्दील किया जा रहा है। मैं नहीं जानता कि महिलाओं को लेकर वहां क्या कमेंट करेंगे। वो लड़कियों को बचाने, लड़कियों को पढ़ाने के बारे में अपना अपना जो उनका स्लोगन है उस पर क्या कमेंट करेंगे, जब उनकी सरकार का ये अप्रोच है, उनके मंत्री का ये अप्रोच है कि कमेटी बनी, कमेटी की कोई रिपोर्ट पब्लिक नहीं की गई, लोग कहते हैं कि उसमें भी क्लीन चिट मिल गया। तो ये ऐसा मामला है महिला पहलवानों का जिस पर ये सरकार पूरी तरह फंसी हुई है, जवाब देते नहीं बन रहा है। और दो दिन से मैं देख रहा हूं कि जो टीवी पुरम है, जो सिर्फ सरकारी राग गाता है, वहां भी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता प्रवक्ता के तौर पे पेश नहीं हो रहे हैं। वहां पर अपने को वो विश्लेषक बता रहे हैं। उनके नाम के नीचे लिखा रहता है, कई भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के नीचे न्यूज के विश्लेषक, यानी खबर के विश्लेषक ये हैं। भारतीय जनता पार्टी से अपने को आइडेंटिफाई वो नहीं कर पा रहे हैं। ये स्थिति पैदा हो गई है। तो दोस्तों आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।